Hello students, maths class fifth, exercise 3.1, question number fifth. Find the sum in Roman numerals. Sum find out करना है, यानी कि इनकी एडिशन करनी है और आंसर इस किसमें आना चाहिए? In Roman numerals. Roman numeral में आंसर आना चाहिए। हाँ जी, ए पार्ट यहाँ पे हमें क्या गिवन है? टू Roman Numerals गिवन है जिनको हमने ऐड करना है और आंसर भी हमें Roman Numerals में ही निकालना है। तो फर्स्ट ए पार्ट की स्टेटमेंट गिवन है I X plus X I I I, हाँ जी, थ्री टाइम्स आई। अब हम इसे सॉल्व करेंगे। आई एक्स मीन नाइन होता है plus X ten plus one two three, यानी कि थ्री प्लस करनी है टेन में, तो कितना हो गया thirteen. Nine plus thirteen twenty two. Twenty two को हम दोबारा से रोमन में लिखेंगे क्योंकि हमें आंसर किसमें चाहिए? Roman Numeral में। हमने इन्हें ऐड कर दिया टू Roman Numerals को, ट्वेंटी टू आंसर आया। इसे हम दोबारा से रोमन में लिखेंगे, ten plus ten twenty plus two twenty two. हाँ जी, now B part, B part की स्टेटमेंट गिवन है x x I x plus, हाँ जी, अब हम इसे लिखेंगे हिंदू अरेबिक में लिखेंगे इसे पहले ten plus ten twenty, twenty plus X में से इधर छोटा एक्स लिखा हुआ है यानी कि टेन लिखा हुआ है, टेन, टेन में से इधर वन माइनस किया हुआ है, लेफ्ट साइड में कोई स्मॉल नंबर आता है तो इसका मतलब है कि वो उसमें से माइनस किया हुआ है। Ten plus ten twenty, twenty plus nine twenty nine, now plus five six seven eight, five plus three eight है यानी कि twenty nine plus eight, twenty nine plus eight thirty seven, thirty seven, thirty seven को लिखेंगे ten plus ten twenty plus ten thirty, thirty हो गया। अब वी लिखेंगे यानी कि थर्टी फाइव, थर्टी फाइव हो गया। अब टू प्लस कर देंगे यानी कि थर्टी सेवन, थर्टी सेवन हो गया। Now C part, C part में हमें स्टेटमेंट गिवन है, इसे हम हिंदू अरेबिक में लिखेंगे पहले, फिर प्लस करेंगे। एल किस, एल जो एल सिंबल है किसके लिए यूज करते हैं? फिफ्टी के लिए। फिफ्टी प्लस एक्स यानी कि X means ten, fifty plus ten sixty, sixty plus V five, fifty sixty sixty five, sixty five plus one sixty six, sixty six plus ten plus two twelve, इन्हें प्लस करेंगे sixty six plus twelve, six plus two eight and six plus one seven, यानी कि सेवेंटी एट आया है। अब हम सेवेंटी एट को फिर दोबारा से रोमन में लिखेंगे क्योंकि आंसर हमें Roman Numerals में चाहिए, तो एल लिखेंगे फिफ्टी क्योंकि फिफ्टी से बड़ा है नंबर, तो L fifty, now X plus कर देंगे सिक्सटी, Once again X fifty, sixty, seventy, seventy हो गया। अब फाइव प्लस करेंगे वी सेवेंटी फाइव और थ्री ऐड कर देंगे तो कितना बन जाएगा सेवेंटी एट, यानी कि fifty, fifty plus ten sixty, sixty plus ten seventy, seventy plus five seventy five, seventy five plus three seventy eight. हाँ जी, now D part, X plus V fifteen plus five plus three eight is equal to fifteen, fifteen plus eight twenty three, twenty three लिखेंगे, ten plus ten twenty plus three, three add कर दिया, यानी कि ये कितना बन गया ट्वेंटी थ्री। इस टाइप से आपके आंसर आ जाएंगे। Now six question, compare these Roman numerals and put greater और less in the boxes. Roman numerals को हमने कंपेयर करना है और उसमें ग्रेटर और लेस का सिंबल यूज करना है। हाँ जी, now A part, C, C hundred के लिए यूज करते हैं, यानी कि हंड्रेड पहले इन्हें हिंदू में लिखते हैं, फिर हम कंपेयर करेंगे इजिली, आसान हो जाएगा हमारे लिए। हिंदू अरेबिक में लिखते हैं। सी है hundred, hundred plus ten plus one eleven, hundred plus eleven given है। यहाँ पे hundred plus hundred two hundred, two hundred plus one, यहाँ पे two hundred plus one given है, यहाँ पे hundred plus eleven one hundred eleven and यहाँ पे टू हंड्रेड वन। तो ग्रेटर कौन सा है? दिस, यानी कि बॉक्स में कौन सा साइन आएगा? लेस देन। जो बड़ा होता है उस, उसकी तरफ ओपन होता है और जो छोटा होता है उसकी तरफ इस टाइप से बंद होता है। Now B part, B part में X L I, X L I यानी कि फिफ्टी, एक्स के बाद कोई भी बड़ा नंबर आ रहा है, एक्स के बाद बड़ा नंबर, बिगेस्ट नंबर आ रहा है, यानी कि उस बड़े नंबर में से छोटा नंबर क्या होता, होता है? माइनस, यानी कि एल फिफ्टी है, एक्स के बाद फिफ्टी आ रहा है, यानी कि फिफ्टी में से एक्स, एक्स लेफ्ट साइड लिखा हुआ है छोटा नंबर, तो वो उसमें से माइनस करेंगे। फिफ्टी में से एक्स माइनस किया तो फोर्टी, फोर्टी फिर प्लस वन करेंगे, यानी कि फोर्टी वन, फोर्टी वन आ गया। अब यहाँ पे देखते हैं ten plus ten twenty plus five twenty five, twenty six twenty seven, कौन सा बड़ा हुआ? दिस, तो कौन सा साइन आएगा? ये वाला, यानी कि ग्रेटर देन, तो ये नंबर यहाँ पे बड़ा है। Now C part, hundred plus hundred two hundred, two hundred plus five two hundred five, hundred plus hundred plus hundred यानी कि थ्री हंड्रेड, तो कौन से वाला नंबर बड़ा है? ये वाला बड़ा है, तो यानी कि यहाँ पे भी लेस देन का साइन आएगा। Now D part को आपको स्टेटमेंट गिवन है L X X X D L X L fifty sixty seventy eighty कितना बना ये? एट्टी हाँ जी डी डी किसके लिए यूज़ करते हैं? Five hundred five hundred plus fifty L किसके लिए? फिफ्टी और प्लस टेन यानी कि सिक्सटी एट्टी फाइव हंड्रेड सिक्सटी कौन सा बड़ा हुआ? दिस नंबर तो कौन सा साइन आएगा? लेस देन हाँ जी, दोनों क्वेश्चन सॉल्व करोगे? Thank you.